Hello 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 everyone, कैसे हैं आप सब? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे हैं, है ना? और अच्छा होना भी चाहिए भाई, क्योंकि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं मानव स्वास्थ्य और उसके रोग के बारे में बात कर रहे हैं। तो भाई यहाँ पर आपको तो ना चाहते हुए भी अपना ख्याल रखना ही पड़ेगा, वरना ये चैप्टर कैसे पढ़ोगे? जल्दी जल्दी कमेंट में बता दो कि कैसे हो और पढ़ाई कैसी चल रही है, फटाफट से बता दो, ठीक है। तब तक क्या करना है भाई, तब तक क्या करना है कि जो बच्चे नए जुड़े हैं हमारे साथ उनको क्या करना है भाई, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और पड़ोस में ही देखो बेल आइकन का बटन दिया है, उसको प्रेस कर देना है ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे, है ना। और लाइक तो सभी को करना है, ऐसा नहीं कि कोई बिना लाइक करे वीडियो जाएगा, सबको लाइक करना है, ठीक है। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपके बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे क्या बात कर रहे थे भाई, हम बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में, ठीक है। कौन सा था हमारा चैप्टर भाई? Human health and disease, यानी कि मानव स्वास्थ्य और रोग के बारे में हम बात कर रहे थे, करेक्ट? बिल्कुल। चलो फिर आज हमको क्या बात करनी है? आज हमको बात करनी है भैया हमारे पावरफुल सिस्टम के बारे में। कौन सा है पावरफुल सिस्टम? कोई और नहीं है, वो है हमारा प्रतिरक्षा तंत्र, यानी कि इम्यून सिस्टम की बात कर रहे हैं भाई, ठीक है। चलो फटाफट आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं कि आज हमको क्या बात करनी है। तो बता ही दिया है, प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में हम बात करेंगे। चलो फटाफट से देख लेते हैं भैया ये क्या कह रहा है वीडियो हमसे। तो देखो ये घर है और घर के बाहर ओ my God क्या नजर आ रहा है ये सब आपको? यहाँ पर क्या खिचड़ी पक रही है, क्या दिखाई दे रहा है आपको? कि ऐसा लग रहा है कि भैया युद्ध के मैदान में पहुंच गए हम घर से निकल के। तो भाई हमारा शरीर भी तो हमारा घर है ना, ठीक है। और जो बाहर से रोगाणु आते हैं, ठीक है, फॉरेन पार्टिकल्स हैं, वो क्या है? वो आतंकवादी हैं, ठीक है। और जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो हमारे बॉडी का फोर्स है, ठीक है। जिस तरीके से बॉर्डर पे हमारे जो सैनिक हैं, हमारे सोल्जर्स हैं, वो हमारे देश की रक्षा करते हैं ना, ठीक है। बाहर से होने वाली जो ऐसी क्या बोलते हैं इलीगल जो गतिविधियां होती हैं, एक्टिविटीज होती हैं, उन पर कंट्रोल रखते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से भाई ये जो सैनिक है ये क्या कर रहा है? ये हमारा इम्यून सिस्टम है। और ये क्या है? ये हमारे अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है, ये घुसपैठ करने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो हमारा इम्यून सिस्टम क्या काम कर रहा है? इसको रोकने का काम कर रहा है कि नहीं, तुमको मैं शरीर के अंदर नहीं आने दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली आज हमको यही पढ़ना है कि ये कैसे काम करेगा। चलो भी फटाफट से आगे बढ़ जाते हैं और प्रतिरक्षा तंत्र के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जो हमने लास्ट क्लास में भी देखा था। क्या देखा था भाई कि क्या बात कर रही थी कि जो प्रतिरक्षा तंत्र होता है ये क्या करता है? ये विरोध करता है और उसके साथ साथ क्या काम करता है भाई? विरोध के साथ साथ ये सुरक्षा भी प्रदान करता है, ठीक है, कि भाई विरोध भी करेगा और सुरक्षा भी करेगा, लेकिन किससे, किसके लिए, क्यों, कैसे, कब, कहाँ, इतने सारे सवाल आ जाते हैं। तो एक ही जवाब है कि ये दोनों किस लिए होता है भाई, प्रतिजन। प्रतिजन जो होते हैं, फॉरेन पार्टिकल जो होते हैं, इनका विरोध करता है और इन्हीं से सुरक्षा करता है। सिंपल सी चीज है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा इम्यून सिस्टम ये काम करता है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये सब क्या था भाई, हमने अपनी लास्ट क्लास में ऑलरेडी देख चुके हैं, ठीक है। आपको याद होना चाहिए कि हमने क्या पढ़ा था, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज बस बता देती हूँ कि भाई ये लैटिन शब्द जो है, लैटिन शब्द से हमको मिला था इम्यूनिस, ठीक है, जिसका मतलब क्या है, स्वतंत्र करना, फ्री करना, ठीक है। दूसरा कि भाई ये क्या होते हैं, जो शरीर के अति विशेष तंत्र को हम क्या बोलते हैं, प्रतिरक्षा तंत्र, यानी कि इम्यून सिस्टम कहते हैं। इस चीज को याद रखना है। एमिल वॉन बेरिंग थे, जिनको क्या कहा जाता है, प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक कहा जाता है। करेक्ट, बिल्कुल ठीक है। ये सारी चीजें हमने देखी थी। चलो आज हम किसके बारे में बात करते हैं, प्रतिरक्षा तंत्र के प्रकार के बारे में बात करते हैं। तो भैया ये दो प्रकार का होता है, ठीक है, इसको जान लो, दो प्रकार का है ये, ठीक है। पहला क्या आ गया भाई, सहज आ गया हमारे पास, सहज प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है, पहला ये आ गया हमारे पास, ठीक है। दूसरा क्या आ गया, दूसरा हमारे पास आएगा अर्जित। अर्जित बोला है, अरिजीत नहीं बोला है, ध्यान रखिएगा, प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है। दूसरा ये आ गया हमारे पास। अब अगर हम बात करते हैं सहज की, तो भाई ये क्या होता है, ये जन्मजात होता है, ठीक है। ये क्या होता है, जन्मजात होता है, यानी कि जन्म से ही प्राप्त होता है ये हमको, ठीक है, जन्म से ही प्राप्त होता है, मिलता है, ठीक है, होता है। करेक्ट, सबको यहाँ समझ में आ गया है ना कि भाई ये जन्मजात है और जन्म से ही ये हमको मिल रहा है, ठीक है। चलो उधर आ जाते हैं, अरिजीत पे नहीं अर्जित पे, ठीक है। चलो ये क्या है, ये भैया जन्म के बाद हमको मिलता है, जन्म के बाद हमको मिलता है या आता है, ठीक है। चलो जी ये समझ में आ गया, ठीक है, ये जन्म के बाद मिलता है, ये जन्म से प्राप्त होता है। ओके जी, अब यहाँ पर अगर हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, तो अगर मैं एग्जाम्पल बोलूं कि भाई ये जन्मजात यानी कि जन्म से ही प्राप्त है, तो इसका मतलब कि हमारे पैदा होने से पहले क्या ऐसी चीजें हो सकती है जो हमारे पैदा होने से पहले हमें हमारे माता पिता से मिली होंगी? क्या हो सकती है बताओ सोच के। तो भैया जब हम अपनी माँ के पेट में होते हैं तो सबसे पहली चीज हमारी त्वचा, ठीक है। तो हम त्वचा का एग्जाम्पल ले सकते हैं। त्वचा जो हो गई हमारी, ठीक है, क्या हो गई हमारी त्वचा, तो इसको क्या बोलेंगे हम, स्किन बोलेंगे, ठीक है। स्किन का काम करती है भैया, सेफ्टी का काम करती है, सेफ्टी है ना। स्किन ने क्या काम किया, सेफ्टी का काम किया। सबसे बाहरी जो परत होती है ये क्या काम करती है, सेफ्टी का काम करती है। सबसे पहले यही वो चीज है जो रोगाणुओं को अंदर आने नहीं देती है। अगर यहाँ कट लग जाएगा जरा सा भी तो रोगाणु फड़ाक करके आपके शरीर के अंदर आ जाएंगे। सिंपल सा फंडा है, ठीक है। चलो ठीक है, दूसरा क्या हुआ, हमको म्यूकस मिला, म्यूकस या फिर श्लेष्मा। श्लेष्मा भी देखो मैं इंग्लिश में लिख रही हूँ, श्लेष्मा। आजा भाई, क्यों नाराजगी है? श्लेष्मा भी मैं इंग्लिश में लिखने जा रही थी, श्लेष्मा, ठीक है, यानी कि जो बलगम होता है। अब ये भी हमें जन्मजात मिलता है कि भाई हमारे नाक में होता है, गले में होता है। जो धूल मिट्टी होते हैं, जो उसके कण होते हैं, वो हमारे नाक में क्या है, श्लेष्मा में फंस के रह जाते हैं, और जब उसको बाहर निकालते हैं तो वो कण कभी कभी हमें नजर भी आ जाते हैं, कभी कभी काले काले भी नजर आ जाते हैं। ध्यान से कभी नोटिस करना इन चीजों को, <clears throat> करते हैं तो गले के साथ भी वो बाहर आ जाते हैं। चलो, तो ये चीजें यहाँ हो गई। अब अगर यहाँ की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ की अगर हम बात करते हैं तो भाई इसको उपार्जित भी बोलते हैं। इसको हमने और क्या नाम दिया, उपार्जित भी बोला, ठीक है। लो जी, उपार्जित बोल दिया हमने इसको। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कैसे बोल सकते हैं एग्जाम्पल हम इसका कि भाई लो हम पोलियो का एग्जाम्पल लेते हैं और फिर हम किसका एग्जाम्पल लेते हैं दूसरा, लो चिकन पॉक्स ले लेते हैं, चिकन पॉक्स। ये दो एग्जाम्पल हम लेके चलते हैं, ठीक है। अब भैया हमारा देश जो है वो पोलियो मुक्त हो चुका है, ठीक है। कैसे हुआ? वैक्सीनेशन से हुआ, ठीक है। पोलियो की जो दो बूंद जिंदगी की पिलाई जाती थी बच्चों को, उसी के कारण क्या हुआ भैया, पोलियो फ्री हो गया है देश, ठीक है। ऐसे ही चिकन पॉक्स है तो भाई चिकन पॉक्स से लड़ने के लिए क्या है, छोटे छोटे बच्चों को क्या वैक्सीनेशन दी जाती है कि भैया लो बाहर से ये क्या है, इम्यूनिटी डाल रहे हैं आपके शरीर में, ताकि ये जो जीवाणु है, ये जो रोगाणु है, ये आपको नुकसान ना पहुंचा सके, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज समझना कि भाई जो चीज हमें फ्री फंड में मिल जाती है वो कभी स्पेशल नहीं होती हमारे लिए, और जिस चीज के लिए आप पैसा खर्च कर रहे हो या बहुत मेहनत कर रहे हो ना, वो बहुत स्पेशल हो जाती है, यानी कि विशिष्ट हो जाती है, हो जाती है ना। तो भाई ये जो जन्मजात चीज है ना, जो हमें मिल रही है फ्री फंड में, हमारे माँ बाप से मिली है, ये विशिष्ट नहीं है।
ये क्या है, विशिष्ट नहीं है, स्पेशल नहीं है हमारे लिए, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, तुम विशिष्ट नहीं हो, तुम स्पेशल नहीं हो। लेकिन यहाँ जो है, यहाँ पर जो है ये विशिष्ट कहलाती है। क्यों भैया? क्योंकि वैक्सीनेशन में पैसा खर्च करते हैं, है ना, बाहर से चीज ले रहे हैं, मेहनत लग रही है चीजों में, ठीक है। तो इसने बोला भैया मैं तो विशिष्ट हूँ, मैं स्पेशल हूँ, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगी, ये विशिष्ट कहलाएगी, विशिष्ट हो गई, ये स्पेशल हो गई है। जब ये विशिष्ट हो गई है, ये विशिष्ट नहीं हुई है, तो यहाँ पर इसका एक और नाम पड़ जाता है। नाम क्या पड़ता है इसका, नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी, ठीक है, नॉन स्पेसिफिक इम्यूनिटी हो गई। और वहीं इसका नाम क्या पड़ गया, स्पेसिफिक इम्यूनिटी, ठीक है, करेक्ट। अब भैया विशिष्ट नहीं है, इसके साथ साथ इसके पास स्मृति भी नहीं है। स्मृति कोई लड़की है क्या क्लास में, पहले ही बता दो। पर इसके पास स्मृति भी नहीं है, यानी कि मेमोरी भी नहीं है। इसको याद नहीं रहता हमारी स्किन को कि भाई थोड़ी देर पहले कौन सा वाला रोगाणु आके यहाँ टकराया था। लेकिन अगर एक बार पोलियो ड्रॉप अंदर गई, चिकन पॉक्स का इंजेक्शन लगा, तो इसको याद रहेगा कि हाँ ये तो वही वाला है जो अभी पहले आया था, ठीक है। तो इसके पास क्या है, मेमोरी है, यानी कि स्मृति है इसके पास, ठीक है, इसके पास स्मृति मौजूद है, ठीक है। तो इसलिए भी ये स्पेशल है कि इसके पास भैया एक पॉइंट ज्यादा हो गया, इसके पास नहीं हुआ, ठीक है, ठीक है। इसके साथ साथ इसका एक और नाम होता है, वो भी याद रख लेना कि भाई सहज को हम क्या बोलते हैं, इन्नेट भी बोलते हैं, इन्नेट इम्यूनिटी, ठीक है, इन्नेट इम्यूनिटी भी बोला जाता है इसको। इसके साथ साथ अर्जित को क्या बोलते हैं हम, एक्वायर्ड, एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ठीक है, इसको एक्वायर्ड इम्यूनिटी भी बोला जाता है। अब मुझे बताओ आप में से ऐसे कितने बच्चे हैं जिनको ये दोनों चीजें यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो गई हैं? फटाफट से बता दो ताकि क्लास को हम क्या कर लें भाई, आगे बढ़ा लें, ठीक है। इतने प्यार से एक एक शब्द देखो लिख लिख के समझाया है, ये मत कहना कि समझ में नहीं आया है, बिल्कुल नहीं कहना, ठीक है ना। चलो फिर इसी बात पे <coughs> खांसते नहीं है, आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। चलो भाई आ गए हम सहज या अविशिष्ट या जन्मजात प्रतिरक्षा, ठीक है, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं अब हम। चलो भाई अगर चर्चा करते हैं तो भाई यह प्रतिरक्षा जन्म के साथ ही प्राप्त हो जाती है, ठीक है। जैसे ही हम पैदा होते हैं ये जो इम्यूनिटी है हमको फटाक से मिल जाती है, मतलब ये माता पिता से बच्चों में आती है, ठीक है।
ऐसा तो नहीं है कि आप पैदा हो गए हो तब ये स्किन आपको मिली है, ऐसा नहीं है ना। स्किन तो पहले ही बन जाती है जब आप अपने माँ के गर्भ में होते हो, ठीक। इसीलिए इसे अविशिष्ट कहते हैं। देखा क्या बोला था मैंने, जो चीज हमको फ्री फंड में मिल गई है वो अविशिष्ट है, स्पेशल नहीं है। ये जो हमारी ह्यूमन टेंडेंसी है, ये हमारा नेचर है कि फ्री की चीज को हम कभी भी क्या करते हैं, संभाल के नहीं रखते हैं, ठीक है। या जन्मजात प्रतिरक्षा भी कहा जाता है, करेक्ट। इस प्रतिरक्षा में हमारे शरीर में कुछ अंग अवरोधक का कार्य करते हैं, ठीक है। अवरोधक यानी कि बैरियर बन जाते हैं, जो क्या करते हैं भाई, आने वाले बाहर से चीजों को रोक देते हैं, नहीं तुम नहीं, ठीक। ये बोलते हैं नो मीन्स नो। चलो, और रोगाणुओं को शरीर में आने नहीं देते हैं। नो मीन्स नो मतलब भैया आपका स्वागत नहीं है, सिंपल सा फंडा है इनका। अगर आ भी जाए तो विशिष्ट क्रियाएं उन्हें मार देती हैं। इन केस ये जबरदस्ती घुसपैठ भी कर लेते हैं और शरीर के अंदर आ भी जाते हैं तो कुछ ऐसे स्पेशल चीजें होती हैं, स्पेशल प्रोसेस होते हैं शरीर के अंदर जो इन्हें डिशुम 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 चुम करके मार भगाते हैं, ठीक है। ये क्या है, मुख्य रूप से निम्न चार अवरोधकों से मिलकर बनी हुई होती है। चलो देख लेते हैं कौन से चार अवरोधक हैं। देखो चार अवरोधक है भैया, शारीरिक रोध, ठीक है, दूसरा कायिक हो गया है, ठीक है, फिर क्या है, कोशिकीय और साइटोकाइन, ठीक है। तो चलो भाई देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं, हमारे पास क्या आता है, शारीरिक अवरोध, ठीक है, यानी कि जिसको हमने क्या नाम दिया, जिसको हमने क्या बोला, फिजिकल बैरियर बोला, ठीक है, फिजिकल बैरियर जिसको नाम दिया हमने, ठीक है, क्या नाम दिया, फिजिकल बैरियर जिसको हमने नाम दिया। अब फिजिकल मतलब कि जिस चीज को हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, ऐसे चीज। बैरियर क्या होते हैं, हम सड़क पे जा रहे होते हैं, ठीक है, अवरोध यानी बैरियर, सड़क पे जा रहे हैं, पुलिस वाले लिख देते हैं ना यूपी पुलिस, वो पीला पीला सा इतना बड़ा सा खड़ा करके लोहे का, है ना, हरियाणा पुलिस हो गया, दिल्ली पुलिस हो गया, वो क्या है, वो बैरियर है, ठीक है। ये ऐसे ही ये फिजिकल बैरियर है। अब अगर इस फिजिकल बैरियर की हम बात करते हैं तो इनमें कौन आते हैं भाई, हमारी त्वचा आ जाती है, यानी कि हमारी स्किन आ गई सबसे पहले, ठीक है। फिर क्या आ गया भैया, हमारा म्यूकस आ गया, ठीक है, म्यूकस यानी कि क्या आ गया, श्लेष्म आ गया, श्लेष्म, ठीक है, यानी कि म्यूकस। कहाँ होता है ये? नाक में होता है, साथ साथ मुंह में भी होता है, ठीक है। ऐसे करते हैं तो नाक में थोड़ा सा म्यूकस यानी बलगम जैसा महसूस होता है, और <clears throat> ऐसे करते हैं हमारे गले में भी महसूस होता है। अच्छा, खांसी के टाइम पे जो है म्यूकस क्यों आता है? ये जब आपको जुकाम होता है तो म्यूकस क्यों आता है? जवाब दो मुझे फटाफट से, देखती हूँ किसको मालूम है, जवाब दो फटाफट से कि भैया क्यों आता है। मालूम है किसी को? ये क्या है, फिजिकल बैरियर की वजह से आते हैं ना। फिजिकल बैरियर मैं बता रही हूँ कि भाई ये हमारी जो इम्यूनिटी है ना, ये उसका इफेक्ट है, ठीक है। कि खांसी है, खांसी में अंदर क्या है कि सपोज करो कोई बैक्टीरिया पहुंच गया अंदर, अब वो क्या करेगा, वो म्यूकस पे चिपक, म्यूकस क्या करेगा, उस पर जाके चिपक जाएगा, चिपक जाएगा, <clears throat> हम खांसेंगे, ठीक है, म्यूकस उस पर लगेगा, वो क्या करेगा, जब हम खांसते हैं म्यूकस मुंह से बाहर आ जाता है, है ना, तो वो क्या करता है, अपने साथ साथ उन जर्म्स को भी बाहर ले आता है। नाक से म्यूकस आता है जब हमें जुकाम होती है तो, ठीक है, तो फिर क्या होता है, नाक के थ्रू भी म्यूकस में क्या है, जर्म्स बाहर आ रहे हैं। आया समझ में? ये है फिजिकल बैरियर, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम हो गया। दूसरे की बात करते हैं, ये देखो ये म्यूकस हमारे गले में होता है, ये स्किन हमारा है, तो ये दोनों एग्जाम्पल इसका हो गया, ठीक है। दूसरा आता है कायकीय, कायकीय, ठीक है, अवरोध, कायकीय अवरोध, जिसको हमने क्या बोला, फिजियोलॉजिकल बैरियर। इसमें क्या आ गया भाई, इसमें आ जाता है कि क्या आ जाता है, बुखार। कोई भी इंफेक्शन होगा, कोई भी चीज होगी, सबसे पहले बुखार आ जाता है, ठीक है, सबसे पहले बुखार आ जाता है, कुछ भी होगा बुखार हो गया, ठीक है। दूसरा हम क्या ले सकते हैं भैया, HCl ले सकते हैं हम, ठीक है। HCl क्या काम करता है, हमारे शरीर में होता है, सोचो ये होता एसिड है पर हमारे शरीर में होता है। ये क्या काम करता है, खाने के साथ कभी कभी कोई रोगाणु वगैरह, जीवाणु विषाणु कुछ भी अंदर आ गया ना, कोई भी कुछ भी मान लो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ गया खाने के साथ साथ, ठीक है। तो जब ये हमारे शरीर में पहुंचेगा ना, तो क्या होगा कि ये जो HCl है ये क्या खेल करता है, उसको ये एसिडिक मीडियम में होता है, ठीक है, एसिडिक इसका क्या होता है, नेचर होता है, उसको मार देता है, ठीक है। और हमारा खाना होता है वो पच जाता है, साथ साथ वहां पे जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म यानी कि क्या है वो माइक्रोब्स वगैरह हैं, वो मर जाते हैं, ठीक है। इतना खेल खेलता है ये। चलो HCl मान लिया। फिर एक और चीज आती है भैया, लाइसोसोम, लाइसोजाइम एंजाइम। ये कहाँ होता है, ये होता है भैया हमारी आंसू में होता है, ठीक है, आंसू, आंसू में हो गया। हमारे लार यानी कि जो सलाइवा है, क्या काम करता है ये, बैक्टीरिया को मारता है, बैक्टीरिया को मार देता है, ठीक है, हम क्या होता है देखो, कभी कभी हमारी आंख में कुछ चला जाता है, क्या होता है फिर एकदम से आंसू निकलने लग जाते हैं। तो वो आंसू क्या होता है, वो पानी, वो आंसू क्या होता है, वो नहीं होता है जो कि हम रो रहे हैं, नहीं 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 नहीं, वो क्या होता है, ये एंजाइम होता है जिसकी वजह से आंखों से पानी आता है और कोई भी चीज अंदर जाती है, बैक्टीरिया वगैरह कुछ भी है, उसको बाहर निकाल देता है, उसको मार देता है। करेक्ट। चलो तीसरी बात करते हैं। फिर आता है हमारा क्या, कोशिकीय। ठीक है, यहाँ लिख देते हैं, चलो। फिर आता है कोशिकीय, ठीक है, अवरोध, यानी कि क्या बोला हमने, सेलुलर बैरियर की बात कर रहे हैं हम, सेलुलर बैरियर, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं हम। अब इसमें क्या होता है, इसमें जान लो, इसमें अगर हम कोशिकीय की बात करते हैं तो WBC यानी कि व्हाइट ब्लड सेल का खेल आता है यहाँ पर, ये WBC आ गई। ठीक है, ये कोशिकीय क्या होती है भाई, कोशिकीय अवरोध क्या है, ये भक्षण कोशिका है। ये क्या है, भक्षण कोशिका, यानी कि ये जो किसी भी चीज की, ये ऐसी कोशिका है जो किसी चीज को भोजन करती है, उसका भक्षण करती है। ठीक है, भक्षण कोशिका होती है ये। ठीक है, अब एग्जाम्पल लेते हैं हम WBC का। देखो कभी कभी क्या होता है ना, जब हम गिर जाते हैं, बचपन में खूब गिरे होंगे आप लोग, खूब गिरे होंगे, अभी भी गिर जाते हैं। तो जब हम गिरते हैं, हमारे घुटने छिले हैं बचपन में, बहुत छिले हैं, यहाँ पे छिल जाता है, है ना। तो जब ये छिल जाता है तो क्या होता है, कभी देखा है आपने कि एक वाइट वाइट सा लिक्विड निकलता है, वाइट वाइट सा लिक्विड होता है, है ना, महसूस किया है कभी, देखा है? जल्दी बताओ कमेंट में, देखा है कि जब हमारे घुटने छिलते थे कुछ वाइट वाइट सा चिपचिपा सा निकलता था हमारे घुटनों में से? तो भैया वो WBC होती है, वाइट ब्लड सेल, जो क्या करती है, जैसे ही क्या उसको लगता है कि भैया अब चोट लग गई है, खाल छिल गई है हमारी, तो फटाक से वो बाहर आ जाती है ताकि कोई भी जर्म अंदर ना आ सके, और आने की कोशिश करे तो उसको खा जाती है ये। तो ये WBC की बात कर रहे हैं हम। तो WBC क्या है, हमको जन्म से ही मिलती है, ठीक है, जन्म से ही प्राप्त होती है, ठीक है, प्राप्त होती है। ये क्या होती है, मोनोसाइट होते हैं, ठीक है। मोनोसाइट क्या है, मैक्रोसाइट में चेंज हो जाते हैं। यहाँ पर मोनोसाइट जो होते हैं वो किस में बदल गए, मैक्रोसाइट में बदल जाते हैं, ठीक है। और जो न्यूट्रोफिल है, ये क्या कर रहा है भाई, ये दो भक्षण, अरे गलत लिख दिया भाई, दो भक्षण कोशिका होती हैं ये, ठीक है। ये दोनों क्या है, भक्षण कोशिका है, ठीक है। कौन सी, ये मैक्रोसाइट भी और ये न्यूट्रोफिल भी, ये दोनों क्या है, भक्षण कोशिका है, ठीक है। चलो ठीक है, ये भक्षण कोशिका हो गई। अब क्या है कि सपोज करो किसी का ब्लड निकला, ठीक है, किसी का ब्लड निकला, ब्लड से क्या हुआ भैया, रोगाणु जो है अंदर आ गया, ठीक है, अंदर आ गया रोगाणु, ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, ये जो न्यूट्रोफिल सेल्स हैं, ठीक है, यहाँ पर ये जो न्यूट्रोफिल सेल्स हैं ये क्या करेंगी, न्यूट्रोफिल सेल्स आएंगी, फिर क्या आएगा, उसके बाद मैक्रोफेज आ जाएगा, मैक्रोफेज आ जाएगा, ठीक है। अगर ये उसको नहीं मार पाई तब मैक्रोफेज आएगा, ठीक है, नहीं मार पाई तब ये आएगा और क्या करेगा, उसको डिशुम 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 करके मार भगा देगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम होता है कि भाई कोशिकीय अवरोध, यानी कि जो कोशिका है वही क्या करती है, जो भी बाहर से प्रतिजन आ रहा है उसको खा जाती है, उसका भक्षण कर लेती है। तो यहाँ पर मैं ये समझाना चाह रही थी। चलो लास्ट में हमारे पास क्या आता है, एक और आता है साइटोकाइनिन, ठीक है। लास्ट में क्या है हमारे पास, साइटोकाइनिन आया, ठीक है, चौथा साइटोकाइनिन, ठीक है। तो साइटोकाइनिन ये जो है, ये साइटोकाइनिन क्या है, ये एक तरीके का क्या है, हिस्टोमाइन क्या करता है, प्रोड्यूस करता है, प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और ये एक्चुअली में होता क्या है, ये क्या है भैया, एक ग्लाइकोप्रोटीन है, ग्लाइकोप्रोटीन होता है ये, ठीक है। और क्या करता है ये, क्या करता है, हिस्टामाइन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक सबको समझ में आ गया? मैं पूरी उम्मीद करती हूँ कि समझ में आया होगा। चलो थोड़ा सा अब इसके बारे में समझ लेते हैं, जितना भी मैंने लिखा है <clears throat> समझने की कोशिश करते हैं उसको। चलो कि भाई शारीरिक रोध, ठीक है, शारीरिक रोध की बात करते हैं, फिजिकल बैरियर, कि भाई हमारे शरीर पर त्वचा मुख्य रोध है जो सूक्ष्म जीवों के प्रवेश को रोकता है। श्वसन जठरांत्र यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल और जनन मूत्र पथ को अस्तरित करने वाली एपिथेलियम का श्लेष्मा आलेप यानी कि म्यूकस कोटिंग भी हमारे शरीर में घुसने वाले रोगाणुओं को मारने में सहायता करती है, रोगाणुओं को मारने में मारने में सहायता करता है, ठीक है। फिर हमने ये क्या सबसे पहले जो फिजिकल वाले की बात कर ली थी, फिर हमारे पास आता है भाई कायिकीय, ठीक है। तो कायिकीय में क्या है, आमाशय में अम्ल, यानी कि स्टमक में क्या है, एसिड है। कौन सा एसिड है, HCl की बात करी हमने। मुंह में लार, ठीक है, जो मैंने अभी एंजाइम का नाम बताया था ना, कौन सा एंजाइम का नाम बताया था मैंने, लाइसोजाइम, ठीक है। तो आंखों के आंसू, ये सभी क्या है, रोगणीय वृद्धि को रोकते हैं। ये सभी के सभी क्या करते हैं कि कोई भी रोग होने वाला होता है उसकी वृद्धि को फुल स्टॉप लगा देते हैं। फिर आता है कोशिकीय यानी कि सेलुलर, ठीक है। हमारे शरीर में रक्त में बहुरूप केंद्रक श्वेताणु, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, WBC जैसे कुछ प्रकार के श्वेताणु और एक केंद्रकाणु, ठीक है, तथा प्राकृतिक मारक लिम्फोसाइट्स के प्रकार एवं ऊतकों में वरहट भक्षकाणु रोगाणुओं का भक्षण करते हैं और उन्हें नष्ट कर देते हैं, ठीक है। ये भी मैं WBC के बारे में बता चुकी हूँ। फिर आता है साइटोकाइन, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, जो विषाणु संक्रमित कोशिकाएं हैं, ठीक है, इंटरफेरॉन नामक प्रोटीनों का श्रवण करती हैं जो असंक्रमित कोशिकाओं को और आगे विषाणु संक्रमण से बचाती है, ठीक है। तो ये चारों बैरियर हमने यहाँ पर खत्म कर लिए। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ने से पहले भाई यहाँ पर ध्यान रखना है, कहाँ लिखें, यही लिख देते हैं क्या, यही लिख देते हैं चलो, कि यहाँ अगर मैं विशेषता की बात करती हूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर विशेषता की बात कर रही हूँ, विशेषता, तो विशेषता क्या है भाई कि क्या होता है, जो रोगजनक होते हैं उनके प्रति क्या होता है, रोग जनक के प्रति विशिष्ट होती है, विशिष्ट होती है। अच्छा ठीक है, चलो इसको मैं लास्ट में लिखूंगी, छोड़ो इसको लास्ट में बताऊंगी क्या सीन चल रहा है ये, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखूंगी तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि यहाँ बीच में लिख दिया मैम ने, चलो कोई नहीं। चलो अब अर्जित की बात कर लेते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा, ये सहज थी, अब हम अर्जित की बात करते हैं, ठीक है। तो अर्जित यानी कि एक्वायर्ड इम्यूनिटी या अनुकूली प्रतिरक्षा वह प्रतिरक्षा है जो हमारे शरीर समय के साथ प्राप्त करता है, जो हमारा शरीर समय के साथ क्या करता है, ग्रहण करता है, प्राप्त करता है, ठीक है। जन्मजात प्रतिरक्षा के विपरीत यह जन्म से मौजूद नहीं होता है। जैसे जन्मजात हमको जो है क्या बोलते हैं, जन्मजात प्रतिरक्षा तंत्र जो होता है हमको जन्मजात ही मिलता है, जन्म से पहले से ही मिल जाता है। लेकिन ये क्या होता है, ये जन्म लेने के बाद हम इसको क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। ठीक है, रोगों के प्रति स्वयं को अनुकूलित करने और रोगजनक विशिष्ट प्रतिरक्षा उत्पन्न करने की प्रतिरक्षा प्रणाली की क्षमता को अर्जित प्रतिरक्षा कहा जाता है। ठीक है, कि अपने को वो जो रोग है, ठीक है, रोगजनक है, उसके हिसाब से जो ढाल रहा है, ठीक है, ऐसा प्रतिरक्षा अपने अंदर उत्पन्न करने की जो प्रणाली होती है, जो क्षमता होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, अर्जित प्रतिरक्षा कहते हैं। ठीक है, इसे अनुकूली प्रतिरक्षा के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, यह विशिष्ट है यानी कि स्पेशल है, मैंने बताया था, और एंटीबॉडी या लिम्फोसाइटों द्वारा मध्यस्थ है जो एंटीजन को क्या करती है, हानि रहित बनाता है। ओके, अर्जित प्रतिरक्षा का मुख्य कार्य पीड़ित को संक्रामक रोग से राहत दिलाना और भविष्य में इसके हमले को रोकना है। ठीक है, कि भैया अगर अभी कोई दिक्कत हुई है तो वैक्सीनेशन ले लो। वो क्या करेगा कि भाई आगे भी याद रखेगा कि हाँ ये वाला जो था ना ये पहले भी आया था, इसको अब नहीं घुसने देना है। तो ये मेमोरी है इसके पास, स्मृति है, ये फिर से नहीं आने देता। ठीक है, चलो अब ये प्रतिरक्षा रोगाणु के संपर्क में आने से या टीकों के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। ठीक, हमारे शरीर की तृतीय सुरक्षा पंक्ति यानी कि थर्ड डिफेंस लाइन होती है ये। ठीक है, ओके। सबसे बड़ी विशेषता ये होती है कि ये अपने शरीर की जो कोशिका है, ठीक है, यानी कि सेल्फ सेल, वह बाहर से आने वाली कोशिकाओं को पहचान कर उन्हें मारती है। वाओ, देख रहे हो आप, मतलब हमारे शरीर में ये जो इम्यूनिटी है ये हमारे अंदर जो सेल्स हैं उनको कितने अच्छे से पहचानता है कि हाँ ये तो मेरा ही है। <coughs> जैसे हमारी मम्मी, गलती से अगर आप किसी का पेन पेंसिल उठा लाओ, किसी का रुमाल तक उठा लाओ, ये तेरा नहीं है, ये तेरा नहीं है, है ना, किसका है जल्दी बता, जल्दी बता, ऐसी करती है ना, इतनी इतनी चीज पहचानती है हमारी मम्मी। तो इवन हमारी मम्मी हमारी बातें भी पहचानती है, हाँ ये मेरा बच्चा बोल सकता है या नहीं बोल सकता है, है ना। चलो, तो बिल्कुल ये इम्यूनिटी ऐसी है कि ये पहचानती है कि भैया ये मेरे शरीर की है और ये शरीर की बाहर की है। ठीक है, इसमें इतना बड़ा क्या है, प्लस पॉइंट है। और जो बाहर से कोशिका आती है उसको डिशुम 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 करके मार के भगा देती है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, अर्जित या विशिष्ट रक्षा प्रणाली के बारे में अगर बोलूं तो मैं यही कहूंगी भाई कि कोशिका एक दूसरे को पहचानती है। कि जो कोशिका है ये क्या करती है, अपने शरीर की कोशिका, अपने शरीर की कोशिका को पहचानती है।
कोशिका को क्या करती है, पहचानती है। ठीक है, कैसे कि भाई ये क्या है, लो ये एक सेल है, ठीक है, और ये एक सेल है। सेल के ऊपर क्या है, ये एंटीजन, ठीक है, इस सेल के ऊपर भी क्या है, एंटीजन, इस पे भी क्या है, एंटीजन है ये, ठीक है, ये सेल के ऊपर है। ये क्या करता है, ये पहचानता है, ये पहचानता है कि भैया अपनी सेल कौन सी है, अपनी सेल या कोशिका कौन सी है। इसके पास क्या है, मेमोरी है। ठीक है, तो भाई इसके साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं कि भाई रोगजनक के प्रति क्या है कि विशिष्ट होती है ये, क्या अर्जित, ये क्या रोगजनक के प्रति, रोगजनक के प्रति क्या है, ये विशिष्ट होती है, विशिष्ट है। ठीक है, रोगजनक के प्रति ये विशिष्ट है। दूसरा कि भाई इसके पास मेमोरी है, ठीक है, यानी कि इसके पास क्या है, स्मृति है। ठीक है, इसके पास स्मृति है, यानी कि क्या है, दीर्घकालिक है। ठीक है, ये क्या है, दीर्घकालिता है इसके पास, लंबे समय तक याद रखती है। ठीक है, और तीसरी मैंने बता ही दिया है, फिर भी लिख देती हूँ कि ये अपनी और पराई, अपनी और पराई कोशिका को पहचानती है, कोशिका को पहचानती है। ठीक है, तो ये क्या है, इसकी विशेषता है, स्पेशलिटी है। यहाँ तक सभी बच्चों को क्लियर हो जाना चाहिए, वरना खूब पिटाई लगेगी, याद रख लेना। ठीक है, इतनी मेहनत करके पढ़ा रही हूँ मैं, एक एक चीज लिख लिख के समझा रही हूँ, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रखना है। ठीक है, चलो अब अर्जित या उपार्जित या विशिष्ट प्रतिरक्षा की निम्न चार विशेषताएं होती हैं, जो देखो ये मैंने शॉर्ट में बताई हैं आपको। ठीक है, लेकिन देख लो कि प्रतिजन विशिष्टता आ गई सबसे पहले, कि भाई शरीर में प्रवेश करने वाले रोगजन को, कि चाहे वो जीवाणु है, वायरस है, कवक है, के बीच पाए जाने वाली विभिन्नताओं को ये पहचानती है। इसको मालूम है कि ये कवक है, ये जीवाणु है, ये विषाणु है, इसको सब मालूम है, बहुत इंटेलिजेंट है ये। फिर है प्रतिरक्षात्मक स्मृति। हमारे शरीर में जो पहली बार रोगजनक प्रवेश करते हैं तो क्या है भैया, निम्न तीव्रता की अनुक्रिया होती है, जिसे प्राथमिक अनुक्रिया कहते हैं। जब प्रतिरक्षा प्रणाली किसी विशिष्ट बाह्य कारक से मुकाबला करती है तो उपार्जित प्रतिरक्षा उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, और बाह्य आक्रमणकारी, ओ my God, को शरीर से बाहर निकाल देती है तथा इस प्रथम लड़ाई या मुकाबले की याददाश्त, ठीक है, या स्मृति को बनाए रखती है। भाई देखो ये क्या याद रखती है कि हाँ मैंने इसके साथ पहली बार लड़ाई कर चुकी हूँ, मैं इसको मैंने मार भगाया है। दूसरी बार जब वो आता है तो इसे याद रहता है कि हाँ ये तो वही है जो मुझसे पिट के गया था, वही है ये, तो इसको वो चीज याद रहती है, ठीक है। ठीक है, जिससे यही आक्रमणकारी यदि दोबारा प्रवेश करता है तो स्मृति कोशिकाएं उसे तुरंत पहचान लेती हैं। अरे तो वही जो पिट के गया था मुझसे, ऐसे करती है। और उसके प्रति प्रथम बार की तुलना में तेजी से प्रतिक्रिया कर देती हैं, ठीक है। फटाक से अरे जब पहचान लिया तो फटाक से देरी किस बात की, मार दो भैया, हाँ, और उसको फिर नष्ट कर देती हैं। इसको क्या बोलते हैं, द्वितीयक या पूर्ववर्तीय अनुक्रिया कहते हैं इसको, याद रखिएगा, ठीक है। फिर आती है दीर्घकालिकता, ठीक है। किसी रोग विशेष के प्रतिरक्षी एक बार बनने के बाद लंबे समय तक बने रहते हैं और उस रोग से प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं। ओके, फिर है स्वयं तथा अन्य या बाह्य कोशिकाओं के मध्य विभेद, ठीक है, कि अपनी और पराई कोशिका को पहचानना, मतलब जो भी मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ये भी बताया था कि ये स्वयं तथा अन्य कोशिकाओं के मध्य विभेद करती हैं, इन्हें पता होता है कि भैया ये मेरी कोशिकाएं हैं या नहीं है। ये इस प्रतिरक्षा की सबसे बड़ी विशेषता है जिसमें ये अपने शरीर की कोशिकाओं व बाहर से आई कोशिकाओं में विभेद करती हैं तथा अपनी कोशिकाओं को बचाते हुए बाह्य कोशिकाओं को नष्ट कर देती हैं। ये अपने को नुकसान नहीं पहुंचाती हैं, बाहर से आने वाले को फटाक से मार देती हैं। इसे अपना पराया सिद्धांत भी कहते हैं। <laughs> अपना पराया, ठीक है, सिद्धांत भी कहते हैं कि भाई हम ऐसे ही होते हैं, अगर ये मेरा अपना है ना तो मैं कुछ नहीं होने दूंगी, मैं पूरा सपोर्ट करूंगी, ठीक है। और पराया है तो मैं सोचूंगी यार चल ठीक है, एक बार को कॉम्प्रोमाइज कर लो कि चलो ठीक है, है ना, सबके साथ ऐसा ही होता है, ठीक है। इसे सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता सर फ्रैंक मैकफार्लेन बर्नेट ने बताया था। ओके, चलो फिर अब हमारे पास आता है भैया एक्वायर्ड इम्यूनिटी के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो एक्वायर्ड इम्यूनिटी क्या है कि ये क्या है, दूसरी ओर उपार्जित प्रतिरक्षा रोगजनक विशिष्ट है, इसका अभिलक्षण स्मृति है। इसका अर्थ है कि हमारे शरीर का जब पहली बार किसी से, अरे ये तो अभी हाँ सामना हो तो ये एक अनुक्रिया यानी कि रिस्पॉन्स करता है जिसे निम्न तीव्रता की क्या है प्राथमिक अनुक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें मैं अभी आपको ऑलरेडी टेक्स्ट में सारी बता चुकी हूँ। अब बात करते हैं भाई उपार्जित प्रतिरक्षी कोशिकाओं के बारे में। जब हम बात करते हैं तो ये दो प्रकार की होती है, ध्यान देना बिल्कुल, दो प्रकार की होती है, ठीक है। पहली हमारी हो गई लसीकाणु, लसीकाणु हो गई पहली वाली, ठीक है। ये हो गई लसीकाणु जिसको हम क्या बोलते हैं, लिम्फोसाइट बोलते हैं।
लिम्फोसाइट, ठीक है, इसको हमने नाम दिया लिम्फोसाइट। और दूसरी क्या होती है? दूसरी होती है प्रतिजन प्रदर्शक कोशिकाएं, ठीक है, ये होती है हमारी दूसरी। अब ये क्या होती है? ये विशेष प्रकार की क्या होती है भाई? WBC होती है। ये क्या होती है? विशेष प्रकार की WBC होती है ये, ठीक है, विशेष प्रकार की WBC है, जिसमें क्या होता है भाई, जब WBC की बात करें तो इसके दो टाइप है, एक तो ग्रैनुलोसाइट है, ग्रैनुलोसाइट, और दूसरी है ए ग्रैनुलोसाइट, ठीक है। तो ये दो प्रकार की है, ठीक है। ग्रैनुलोसाइट में क्या आता है? ग्रैनुलोसाइट में आता है हमारा इओसिनोफिल आता है, ठीक है, न्यूट्रोफिल आता है, बेसोफिल आता है, और ए ग्रैनुलोसाइट में हमारा आता है मोनोसाइट और लिम्फोसाइट, करेक्ट, बिल्कुल। तो यहाँ पर ये होता है। ओके, चलो आगे बात करते हैं। यहाँ पर ये बात हो गई है। अब हम जब इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर एक आता है जिसको बोलते हैं हम डेंड्रिटिक सेल, डेंड्रिटिक सेल जिसको बोला जाता है। कुछ इस तरीके से ये शेप में होती है और ये अपने ऊपर क्या करती है, अपने ऊपर, अरे कहाँ गया भाई, यहाँ, ये अपने ऊपर क्या काम करती है, इस तरीके से जो भी जीवाणु होगा ना या विषाणु है उसको अपने ऊपर इस तरीके से चिपका लेती है, ठीक है। और अगली बार के लिए याद रखती है कि भाई ये हमारे पास पहले आया था, इसलिए इसको दोबारा से फिर से डिशम डिशम करके भगाना है, ठीक है। तो ये याद रखती है। चलो अब अगर हम बात करते हैं भाई लसीकाणु की बात कर रहे हैं, यानी कि लिम्फोसाइट के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये जो लिम्फोसाइट है ये दो टाइप का है, ठीक है। ये जो लिम्फोसाइट है दो टाइप का है। कौन से दो टाइप है भाई? एक तो टी सेल हो गया हमारा, टी सेल आ गया हमारा, ठीक है। दूसरा क्या आ गया हमारा, बी सेल आ गया है, बी सेल, ठीक है। तो ये दो आ गए हैं हमारे पास। अब अगर बात करते हैं भाई इनके भी टाइप की, ठीक है, इनके भी टाइप की बात करते हैं, तो यहाँ पर जानना जरूरी है जो बी सेल है ये एक क्या करती है, ग्लोबिन नाम का प्रोटीन रिलीज करती है। ये क्या करती है, रिलीज करती है ये क्या, ग्लोबिन नाम का protein, globulin protein, ठीक है, रिलीज करती है ये। अब इस ग्लोबुलिन प्रोटीन का काम क्या है भाई, प्रतिरक्षा का काम है इसका। क्या काम है, प्रतिरक्षा का काम है इसका, ठीक है। और प्रतिरक्षा मतलब भाई जो हमारी इम्यूनिटी है, तो इस वजह से इसको हम क्या बोल सकते हैं, इस वजह से इसका नाम हम बोल देते हैं भाई इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन, ठीक है, क्योंकि बेसिकली इसका काम किसके साथ है, हमारी इम्यूनिटी के साथ है, इसीलिए इसका नाम होता है इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन। करेक्ट, बिल्कुल। चलो बढ़िया। अगर हम टी सेल की बात करते हैं वहीं पे, तो टी सेल क्या है भाई, तीन टाइप की है। पहली हमारी हो गई टी, दूसरी हो गई टी और तीसरी हो गई टी। अब आप बोलोगे तीनों ही टी है, तो टी के बाद आगे भी है भाई। टी के बाद यहाँ पे आता है सहायक, स, हाँ स्पेलिंग गलत हो जाती है, सहायक, सहायक कोशिका, ठीक है, पहली आ गई। दूसरी कौन सी आती है, टी मारक कोशिका, और तीसरी क्या है, तीसरी है स्मृति कोशिका। ये तीन आ जाती हैं, ठीक है, कि भैया सहायक, मारक और स्मृति, इन तीनों का जो है अपना अलग अलग बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, जो हम आगे धीरे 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 बात करेंगे। लेकिन थोड़ा सा बता देती हूँ कि भाई जब भी कोई जो है क्या बोलते हैं, जीवाणु है, विषाणु है या कुछ भी है, कोई भी अंदर आता है, ठीक है, प्रतिजन, तब क्या होता है भाई, सबसे पहले खबर आती है सहायक कोशिका के पास, हेल्प मांगने आते हैं सब लोग कि भाई हमारी मदद कर दो, या तुम्हारे पास कोई ऐसी कोशिका है जो क्या करे इस पर्टिकुलर जीवाणु या विषाणु को मार भगा सकती है। तो ये कहती है हाँ मेरे पास है, बिल्कुल बिल्कुल है मेरे पास, तुम बिल्कुल सही जगह आए हो। ये कहती है मारक कोशिका को कि भैया तुम जाओ और तुम्हारे पास जो भी ऐसी काम की कोशिका है उसको वहां भेजो और उसको मार भगाओ, ठीक है। तो ये मारक कोशिका क्या करती है, जाएगी और वहां पे उसको मार भगाने का काम करती है। फिर स्मृति कोशिका क्या करती है कि जो भी जीवाणु अंदर आया होगा या विषाणु, उसको याद रखती है, उसको याद रखने का काम करती है कि अगली बार जब ये आएगा तो हमें यहाँ पर कैसा रिएक्ट करना है। तो बेसिकली इन तीनों का यही एक काम है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये हमने व्हाइट ब्लड सेल के टाइप है जो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि भैया ग्रेनुलोसाइट के तीन टाइप हैं, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स और बेसोफिल्स। ए ग्रेनुलोसाइट के क्या है भाई, लिम्फोसाइट और मोनोसाइट्स, ठीक है। चलो अब प्रतिरक्षी तंत्र की कोशिकाओं की जब हम बात कर रहे हैं तो भाई यहाँ पर क्या आ रही है, एक तो लसीकाणु आ रहा है हमारा, ठीक है, और दूसरा प्रतिजन प्रदर्शक कोशिकाएं, ये वो है जो मैंने देखो यहाँ पर अभी अभी आपको समझाया है, ये पूरा समझा दिया है मैंने आपको, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी कंफ्यूजन नहीं रखना है आपको कि क्या हुआ है और क्या नहीं हुआ है। चलो फिर भी अगर आप बोलते हो तो मैं एक बार लसीकाणु फिर से समझा देती हूँ, क्योंकि लसीकाणु जब आ ही गया है तो समझ ही लो। तो जब हम लसीकाणु की बात कर रहे हैं, लसीकाणु की बात कर रहे हैं तो भाई हमने क्या बोला, ये दो टाइप की है, है ना, दो टाइप की है ये, एक तो टी सेल हो गई है, एक बी सेल हो गई है, ठीक है। अब ये क्या करती है, हमने बोला है टी सहायक, है ना, टी मारक और टी स्मृति, तीन तरीके की कोशिकाएं हैं ये। यहाँ क्या होता है बी सेल में भाई, ये जो बी सेल है, ठीक है, इसको हम बी लिम्फोसाइट भी बोलते हैं, ठीक है, और इसको टी लिम्फोसाइट भी बोलते हैं, टी लिम्फोसाइट, और इसको क्या बोलते हैं, बी लिम्फोसाइट, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है भाई, जब हम बी सेल की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या होता है, ग्लाइकोप्रोटीन होता है, ग्लाइकोप्रोटीन, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन होता है, ये बहुत स्पेशल प्रोटीन होता है, ठीक है, ये क्या होता है, स्पेशल प्रोटीन होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो ग्लाइकोप्रोटीन है बेसिकली किसके साथ जुड़ा हुआ है, मैंने बताया था प्रतिरक्षा के साथ जुड़ा हुआ है, इसी वजह से ये किसके साथ जुड़ा है, प्रतिरक्षा के साथ, प्रतिरक्षा के साथ जुड़ा हुआ है, और इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं हम, इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन बोलते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, ये प्रतिरक्षा प्रदान करता है, मतलब इम्यूनिटी प्रदान करता है ये, ठीक है। और इसका शेप कैसा होता है, देखो दूसरे कलर से दिखा देती हूँ, इसका शेप ऐसा होता है, उल्टा वाई होता है, ठीक है, उल्टा वाई बनाएंगे यहाँ पर। ये यहाँ जो ये वाले जो हिस्से होते हैं ना, यहाँ से ये पकड़ने का काम करता है किसी भी जीवाणु को या विषाणु को, यहाँ से। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। ये सब वो है देखो जो मैंने अभी आपको बता चुकी हूँ, ठीक है, सारी चीजें बता चुकी हूँ। यहाँ पे जान लो कि सामान्य युवा में क्या होता है, 10 की पावर 11 यानी कि लगभग 1 अरब लसीकाणु होते हैं। सामान्य युवा की बात करते हैं हम, ठीक है, अगर सामान्य युवा की बात कर रहे हैं, सामान्य युवा की बात करते हैं तो लगभग 1 अरब, ठीक है, 1 अरब होते हैं, ठीक। अब अगर हम इनमें भ्रूण की बात करते हैं, ठीक है, भ्रूण की बात करते हैं तो भाई भ्रूण में इनका निर्माण कहाँ हो रहा है, यकृत में हो रहा है, यकृत यानी कि लीवर और थाइमस, और थाइमस में हो रहा है, ठीक है। और अगर हम युवा की बात कर रहे हैं तो युवा में कहाँ निर्माण हो रहा है इनका, अस्थि मज्जा में हो रहा है, अस्थि मज्जा में हो रहा है, या फिर लसिका ग्रंथियों में होता है। इस चीज को ध्यान में रखना है आप सबको, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब लसीकाणु आ गया है भाई, लसीकाणु देखो मैंने यहाँ पर आपको समझा दिया है, ये समझा दिया है मैंने, तो बिल्कुल भी क्या है दिक्कत की बात नहीं है, टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। ये लसीकाणु मैंने ऑलरेडी समझा दिया है आपको, ठीक है, तो इसको यहाँ पे हम छोड़ देते हैं। ये देखो जो प्राइमरी लिम्फोसाइट ऑर्गन है, मैंने क्या बोला कि भाई बोन मैरो और थाइमस में, बोन मैरो क्या होता है, अस्थि मज्जा, यानी जो युवा होता है उसमें कहाँ बन रहे हैं, अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में, और दूसरा थाइमस में। थाइमस क्या है कि भाई छोटी सी ग्लैंड है ये थाइमस, ठीक है, वहां बनता है, और दूसरा अस्थि मज्जा में बनता है। देखो अब क्या है भाई, हमने क्या बात करी कि यहाँ पर जो है क्या है, इनलार्ज स्प्लीन और टॉन्सिल, यहाँ पे दो चीजें आ जाती हैं, ठीक है। तो कैसे आ जाती हैं ये इनलार्ज स्प्लीन और टॉन्सिल, चलो देख लेते हैं एक बार कि भाई कहाँ से आ गई हैं ये। तो अगर इसकी बात करेंगे हम तो बोलेंगे भाई कि लसीकाणु में क्या होता है जब बात आ जाती है तो, ठीक है, लसीकाणु में जब बात आ जाती है, देखो यहाँ समझो, यहाँ से समझाती हूँ पहले, ठीक है। थाइमस व लाल अस्थिमज्जा प्राथमिक लसीकाणु अंग है, ठीक है, लसिका अंग है थाइमस, ठीक है, ये थाइमस और अस्थिमज्जा ये दोनों क्या है, प्राइमरी लिम्फोसाइट है, ठीक है। और लसिका ग्रंथियां, प्लीहा, टॉन्सिल, छोटी आंत के पेयर पैच और लसिकाभ ऊतक, ठीक है, आदि द्वितीयक लसिकाभ अंग है। मतलब ये क्या है, ये द्वितीयक यानी कि सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है ये, ठीक है। ये दोनों क्या है, सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन है ये, ठीक है। ये दोनों, ये टॉन्सिल्स हो गए, देखो ये क्या है, ये टॉन्सिलर क्रिप्स है और ये टॉन्सिल स्टोन्स है, जिसमें टॉन्सिल्स में क्या है, स्टोन्स हो गए हैं, देखो यहाँ पर, ठीक है। और स्प्लीन क्या है, देखो नॉर्मल स्प्लीन इस तरीके से होती है, और जो इनलार्ज हो जाती है, बड़ी हुई है, वो इस शेप से बड़ी हो जाती है, ठीक है। चलो अब क्या है कि लसीकाणु के दो प्रकार होते हैं भाई, एक तो टी लसीकाणु जो मैं बता चुकी हूँ, ठीक है, या टी लिम्फोसाइट, और दूसरा बी लसीकाणु या बी लिम्फोसाइट या बी कोशिका और टी कोशिका, ठीक है। तो ये दो टाइप है जो मैं ऑलरेडी आपको अभी बता चुकी हूँ। दोनों ही प्रकार के लसीकाणु का उद्भव वयस्क की अस्थिमज्जा द्वारा होता है। ये भी बताया है कि वयस्क में कहाँ होता है, अस्थिमज्जा यानी कि बोन मैरो में होता है, ठीक है। परंतु इनका जो परिपक्वन है यानी कि मैचुरेशन है वो कहाँ हो रहा है, अलग अलग अंगों में होता है। और प्राथमिक और द्वितीयक प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं हमारे रक्त में पाई जाने वाली बी लसीकाणुओं और टी लसीकाणुओं द्वारा होती हैं, ठीक है, क्लियर यहाँ तक। चलो इसको फिर समझा देती हूँ अगर एक बार फिर से बोलते हो तो, ठीक है। लसीकाणु चलो समझा देती हूँ कि लसीकाणु में क्या होता है। लसीकाणु में जो WBC होती है, ठीक, उसका पूरा 20% पार्ट क्या है, लसीकाणु है, ठीक है। लसीकाणु क्या है, 20% पार्ट है किसका, WBC का, इसका पूरा 20% पार्ट है, ठीक है। जब हम यहाँ पे भ्रूण की बात करते हैं, ठीक है, ये लो, जब हम भ्रूण की बात करते हैं तो जो भ्रूण का निर्माण है, ठीक है, जो भ्रूण में जो निर्माण हो रहा है, भ्रूण में जो निर्माण हो रहा है वो यकृत में हो रहा है, यानी कि लीवर में, और किस में हो रहा है, थाइमस में हो रहा है। ठीक है, यकृत में और थाइमस में हो रहा है। वहीं जब हम वयस्क युवा की बात करते हैं, वयस्क युवा की बात करते हैं, तो यहाँ पर निर्माण कहाँ हो रहा है, तो यहाँ पर निर्माण हो रहा है भाई, किस में हो रहा है, अस्थि मज्जा में। ठीक है, कहाँ हो रहा है, अस्थि मज्जा। ठीक है, अस्थि मज्जा में हो रहा है, जिसे हम बोन मैरो कहते हैं, बोन मैरो। ठीक है, या फिर किस में होता है, लसिका ग्रंथि में, लसिका ग्रंथि में। ठीक है, तो ये दो जगह इसका निर्माण हो रहा है, भ्रूण में कहाँ और देखो वयस्क युवा में कहाँ। अब हमने क्या बात करी भाई, प्राथमिक और द्वितीयक की बात करी कुछ, है ना, चलो वो भी देख लेते हैं। तो भाई जो प्राथमिक लसिका अंग है वो क्या है, जो प्राथमिक लसिका अंग है, ठीक है, वो क्या है हमारा, थाइमस है। ठीक है, और दूसरा क्या है, अस्थि मज्जा, अस्थि मज्जा। ठीक है, अब जो द्वितीयक की बात करते हैं, ये तो प्राथमिक हो गई। अब अगर द्वितीयक की बात करते हैं, द्वितीयक लसिका अंग जो है वो क्या है हमारा भाई, वो क्या है हमारा, टॉन्सिल हो गए हैं। टॉन्सिल की बात करी हमने, जो कहाँ होते हैं, मुंह में होते हैं। ठीक है, मुंह में हो गए हमारे। दूसरा स्प्लीन हो गया है, ठीक है, स्प्लीन, SP, spleen हो गया है। ठीक है, और स्प्लीन कहाँ होता है, आमाशय के ऊपर होता है, आमाशय के ऊपर। ठीक है, तो ये दो चीजें हो गई, ये हो गई एक हमारी प्राथमिक हो गई और दूसरी क्या हो गई हमारी, द्वितीयक हो गई। ठीक है, तो ये दो चीजें इस तरीके से पाई जाती हैं। ठीक, चलो उम्मीद करती हूँ कि समझ में आ गया होगा आपके, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो, ये बी सेल है और वो टी सेल है। ये क्या कह रही है, I attack invaders outside the cell. वो क्या कह रही है, I attack infected cell. दोनों चीजों में अंतर है। ठीक है, चलो अब अगर हम उपार्जित प्रतिरक्षा तंत्र के प्रकार देखते हैं, अगर अब हम इसके प्रकार देखते हैं तो प्रकार में हम क्या बात करेंगे, क्या बात करेंगे प्रकार में हम लोग हैं, जल्दी बताओ। तो ये बात करेंगे कि चलो इसको समझने से पहले हम एक और चीज समझ लेते हैं। कहाँ गए, कहाँ गए, अरे वाइट ब्लैंक पेज ही खत्म हो गए, चलो कोई नहीं, ठीक है, इसको हटा देते हैं, इसको हटा देते हैं, ठीक है। इसको हटाने से पहले हम एक चीज समझते हैं, ठीक है। क्या समझते हैं कि भाई हम बोलते हैं कि एक रक्त वाहिनी है, ये क्या है, हमारी रक्त वाहिनी हो गई, ठीक है। किसके अंदर, हमारी स्किन के अंदर, ठीक है। किसके अंदर है, हमारी स्किन के अंदर। ये लो हमारी, ये क्या है, हमारी स्किन है, ये त्वचा, ठीक है। त्वचा के अंदर क्या है, ये रक्त वाहिनी है, ठीक। अब क्या हुआ, गलती से ये स्किन यहां से कट गई, कट गई और ये क्या निकल आया, ब्लड निकल आया। ये क्या आ गया, रक्त, ये रक्त बाहर आ गई, ठीक है। जब यहां पर कट लग गया, कट लग गया तो क्या हो गया भाई, कट लग गया तो क्या होगा, यहाँ पर जो यहाँ पर जीवाणु है, ये लो, ये क्या है, जीवाणु है। कितने खुश हो गए हैं देखो, ये क्या है, जीवाणु, ठीक है। ये जीवाणु क्या है, ये जो कट लगा है इससे अंदर आ गए, आहा खुश हो गए हैं देखो कितने ज्यादा, ठीक है। ये क्या हो गए हैं, इससे अंदर आ गए, अंदर आ गए। अब इसका मतलब जब ये अंदर आ गए हैं तो कुछ ना कुछ तो ये वहां पे हलचल मचाएंगे, कुछ ना कुछ परेशानी करेंगे। तो भाई जब ये अंदर आ जाएंगे यहाँ पर, ठीक है, ये प्रतिजन, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो ठीक है, तो ये क्या करेंगे, ब्लड की हेल्प से ये अंदर आ गए हैं, है ना। यहाँ पर कटा है तो ये ब्लड की हेल्प से क्या है, अंदर आ गए हैं। अब यहाँ पे क्या होगा भाई, जब प्रतिजन ब्लड में आए हैं तो इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी, जब प्रतिजन जो है ब्लड के अंदर आ गए हैं तो इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी, तो यहाँ पर क्या है, हमारा सहज प्रतिरक्षा तंत्र, कौन सा सहज प्रतिरक्षा तंत्र, कौन सा कारक है जो क्या करेगा, जो बताएगा कि भाई अब यहाँ क्या होना है। तो यहाँ आएगा कोशिकीय अवरोध, यहाँ आएगा कोशिकीय अवरोध, ठीक है, अवरोध कौन सा था हमारा कोशिकीय अवरोध, WBC। WBC में क्या आएगा, न्यूट्रोफिल आएगा, ठीक है, मैक्रोफिल आएगा, ठीक है, ये दोनों चीजें आएंगी। अब जब इनको पता चलेगा कि भाई इस तरीके से जीवाणु शरीर के अंदर गए हैं, जब इनको पता चला है तो ये क्या करेंगे, ये आएंगे यहाँ पर, ये यहाँ आएंगे, लो ये न्यूट्रोफिल आ गई है, हम एन लिख देते हैं, ये न्यूट्रोफिल आ गई है, इन पे अटैक करने, ये इनको क्या कर रही है, लो ये पंच मार रही है, ये पंच मार रहे हैं, ठीक है, इन पे अटैक करने आ गए हैं। अब ये इन पे अटैक कर दिया है। अब कभी तो ऐसा होगा कि भैया ये पहले अटैक में चले जाएंगे, ठीक है, ये मर जाएंगे जो जीवाणु है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, ये बहुत ज्यादा, मतलब ये न्यूट्रोफिल जो है ना उनसे ज्यादा ताकतवर होगा। अगर ये न्यूट्रोफिल से ज्यादा ताकतवर होगा तो कौन आएगा भाई, मैक्रो, फिर क्या आएंगे, क्या आएगा? मैक्रोसाइट आएगा। तो ये हमारा मैक्रोसाइट यहाँ पे आ जाएगा। लो भाई मैक्रोसाइट आ गया इसके बाद हमारा, ठीक है। ये जो मैक्रोसाइट है वो किस रूप में आएगा? मैक्रोफेज के रूप में आएगा, ठीक है। अपने आप को ताकतवर बनाकर आएगा मैक्रोफेज के रूप में, ठीक है। तो जब जीवाणु बड़े हुए तो क्या हुआ, ये मैक्रोफेज के रूप में आ गया, ठीक है, क्योंकि जीवाणु क्या कर रहे थे, अपनी संख्या को क्या कर रहे थे, बढ़ा रहे थे। तो ये जो है क्या बोलते हैं, मोनोसाइट जो है ये मैक्रोफेज के रूप में यहाँ पर आ गया और इनको क्या करेगा, इनको डिशुम डिशुम करेगा, इनको डिशुम डिशुम करेगा, ठीक है। और न्यूट्रोफिल की क्या करेगा, हेल्प करेगा, ठीक है। लेकिन क्या होता है, कभी कभी ये जो बैक्टीरिया है, ये जो जीवाणु है, और ज्यादा हार्मफुल हो जाते हैं, और ज्यादा खतरनाक हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, लिम्फोसाइट आता है। फिर यहाँ पर क्या हो गया, कौन सा कलर उठाया जाए, चलो व्हाइट उठा लेते हैं, एल से लिख देते हैं, लिम्फोसाइट आता है हमारा, ठीक है। क्या आ गया, लिम्फोसाइट आ गया व्हाइट कलर में। तो लिम्फोसाइट आएगा जिसको हमने क्या बोला भाई, जो क्या है, उपार्जित प्रतिरक्षा तंत्र है ये, ठीक है। क्या है ये, उपार्जित प्रतिरक्षा तंत्र है ये लिम्फोसाइट यहाँ पर आएगा, ठीक है। अब लिम्फोसाइट के आते ही क्या होगा कि यहाँ पे किसकी एंट्री हो जाएगी, यहाँ पे एंट्री इस तरीके से हो जाएगी, किसकी, डेंड्रिटिक सेल की एंट्री हो जाएगी, ठीक है। ये यहाँ पर आएगी और क्या करेगी, ये जो जीवाणु थे इसको अपने ऊपर चिपका लेगी, ये जो जीवाणु थे इसको अपने ऊपर चिपका लेगी, ठीक है, अपने ऊपर चिपका लेगी और क्या करेगी, एक स्मृति बना के रख लेती है कि भाई ये वही है जो क्या है पहले हमारे पास आया था, ठीक है, जिसको हमने मार भगाया था इन लिम्फोसाइट्स वगैरह की सबके मदद से, ठीक है। लिम्फोसाइट के आने से क्या होगा भाई, हमारी जो सहायक कोशिका थी, मारक कोशिका थी, स्मृति कोशिका थी, ठीक है, वो तीनों एक एक करके यहाँ आ जाएंगी कि भाई ये लोग क्या करेंगे, सीधे जाके बोलेंगे लिम्फोसाइट को यानी कि लसीकाणु को कि भाई अब कुछ तो करो, हमारी मदद करो। तो वहां पर सहायक कोशिका क्या है, इन सबकी बड़ी बहन है, वो क्या बोलेगी मारक कोशिका को, भाई जाओ तुम्हारे पास कुछ ऐसा है जो इसको मार भगा सकता है तो भगाओ। वो बोलेगी ठीक है दीदी तुम चिंता मत करो, मैं संभाल लूंगी। वो क्या करती है, जो भी उसके पास सबसे खतरनाक कोशिका होती है उसको भेज देती है और क्या करती है, उसको डिशुम डिशुम करके मार भगाने में मदद करती है। फिर स्मृति कोशिका का रोल आता है, वो क्या करती है भाई, वो कहती है कि ठीक है जो मर गए हैं चलो मैं उनको मेमोरी के रूप में सजा के दीवार पर टांग देती हूँ, फूलों की माला चढ़ा के कि ये मेमोरी है, इन the memory of लिख के, ठीक है। तो यहाँ पे इन तीनों का ये केस आता है। क्लियर यहाँ तक है ना। तो अभी के लिए ठीक है, इसको यहाँ पर इतना समझ लो कि यहाँ पर जो है जो हमारी स्किन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि भाई ये कट गई तो यहाँ से बहुत आसानी से क्या है, जीवाणु है, विषाणु है, कुछ भी है, अंदर आ सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। चलो आगे बढ़ जाते हैं।
चलो अब अगर हम लसीकाणु की बात करते हैं तो हमने क्या बात करी थी भाई, ये दो टाइप की होती हैं, ठीक है। एक होती है टी सेल, एक होती है बी सेल, ठीक। क्या है ये? टी सेल है ये, और ये क्या है? बी सेल है, ठीक है। हमने ये बात कर ली थी, ठीक है। हमें मालूम है इसको टी लिम्फोसाइट भी कहते हैं, उसको बी लिम्फोसाइट कहते हैं। इसमें तीन क्या होती है, तीन तरीके की कोशिकाएं होती हैं और यहाँ पे इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन बनता है, ये देखा था हमने, ठीक है। चलो ये सब बातें हमने कर ली थी और पूरा कवर हो गया था, तो ये था हमारा रिकैप। अब चलो अब बात करते हैं भाई हम कि इसके प्रकार क्या हैं। हम बात करेंगे प्रकारों के बारे में। तो भैया इसके दो प्रकार हैं, ठीक है। उपार्जित प्रतिरक्षा तंत्र के दो प्रकार हैं। तो कौन से प्रकार हैं दो, देख लेते हैं, आ जाओ। इसके दो प्रकार हैं, एक कोशिका मध्यवर्ती, कोशिका मध्यवर्ती, कोशिका मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है। एक तो ये प्रकार हो गया। दूसरा क्या है? दूसरा है प्रतिरक्षी, प्रतिरक्षी मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है। ये हो गया हमारा दूसरा प्रकार। ओके, अब ये जो हमारा प्रकार है इसके भाई कुछ और नाम भी हैं। तो इसका नाम क्या है? इसको हम बोलते हैं cell mediated immune system, ठीक है, इम्यून सिस्टम, जिसको हम क्या बोलते हैं? CMIS, जिसको हमने बोला CMIS। इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं antibody mediated immune system, ठीक है। और जिसको हमने क्या बोला, इसको बोला हमने AMIS, ठीक है। या फिर इसको हम तरल प्रतिरक्षा तंत्र भी कहते हैं, तरल प्रतिरक्षा तंत्र भी कहते हैं, ठीक है। किसकी? बी सेल की, बी सेल की, ठीक है। आई इंग्लिश में लिख दिया बी सेल की, ठीक है। चलो अब अगर हम किसकी बात करते हैं, हम बात करते हैं भैया इनकी, इसकी बात करें तो ये क्या है भाई, यहाँ पर क्या होता है, टी लसीकाणु, टी लसीकाणु कोशिकाएं जो होती हैं, यहाँ पर कोशिका जो होती है, ठीक है, ये किसकी मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र है? टी लसीकाणु कोशिका की है। ये किसकी है? बी सेल की है, ठीक है, ये किसकी है? बी सेल की है और ये टी सेल की है, याद रखना इसको। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर हमें मालूम है कि भाई यहाँ पर तीन तरह की कोशिकाएं हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि भाई सहायक है यहाँ पर टी सहायक कोशिका, ठीक है, फिर टी मारक कोशिका, ठीक है, और फिर तीसरी क्या है? स्मृति कोशिका, ठीक है, ये तीन तरीके की है। ठीक, हमने क्या बात करी थी कि भाई सहायक कोशिका मारक से बोलती है कि तुम जाओ, ठीक है, और कोई सी ऐसी कोशिका है तुम्हारे पास जो भैया इस जीवाणु विषाणु को मार सकती है तो उसको भेजो। तो भाई मारक कोशिका क्या करती है कि ठीक है भाई मेरे पास बहुत पावरफुल है, मैं भेज देती हूँ। तो उसने भेजी। अब जब भेजी तो वहां पर ये डेंड्रिटिक सेल का रोल आता है। यहाँ पर किसका रोल आता है? डेंड्रिटिक सेल का, डेंड्रिटिक सेल का रोल आता है। अब यहाँ पर क्या आता है, ये जो डेंड्रिटिक सेल है, ये जो डेंड्रिटिक सेल है, ठीक है, इसके ऊपर क्या होता है, कोई भी बैक्टीरिया जो होता है वो चिपक जाता है, ठीक है, ये चिपक गया इसके ऊपर बैक्टीरिया, ठीक है, लो चिपक गए इसके ऊपर बैक्टीरिया चिपक गया। अब क्या होगा भाई, अब यहाँ पर क्या होगा, क्या काम चलेगा कि कोई भी पर्टिकुलर सेल जो है यहाँ पर क्या करेगी, याद करेगी, ठीक है। ये क्या करेगा भाई, ये जो डेंड्रिटिक सेल है, ठीक है, ये डेंड्रिटिक सेल क्या करेगा, इस मारक कोशिका को एक्टिवेट कर देता है, ठीक है, कि हाँ भाई यहाँ पे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पहुंच गया है, तुम आ जाओ अब, ठीक है। और क्या करेगा भाई, ये नंबर इंक्रीज कर देगा, ठीक है, ब्लड में बैक्टीरिया का जो टॉक्सिन सिक्रीशन है उसको रोकने का काम करेगा। और क्या करेगा भाई, जो बैक्टीरिया का नंबर इंक्रीज हो रहा है उसको स्टॉप कर देगा वहां पर। तो यहाँ पर इसमें पूरा खेल ये चलता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर बात करते हैं तो यहाँ पर दो प्रकार के क्या होते हैं, प्रतिरक्षण होते हैं। यहाँ पर दो प्रकार के प्रतिरक्षण होते हैं, प्रतिरक्षण होते हैं, ठीक है, दो प्रकार के होते हैं। कौन से होते हैं, एक तो सक्रिय हो गया और दूसरा निष्क्रिय हो गया, ठीक है। एक क्या है, सक्रिय हो गया, सक्रिय, सक्रिय प्रतिरक्षण, प्रतिरक्षण, ठीक है। अरे बाप रे, प्रतिरण लिख दिया है मैंने प्रतिरक्षण की जगह, प्रतिरक्षण, ठीक है। एक तो ये हो गया हमारे पास, दूसरा क्या है, निष्क्रिय, निष्क्रिय प्रतिरक्षण, ठीक है, दूसरा ये हो गया है हमारे पास। अब अगर हम सक्रिय की बात करते हैं तो सक्रिय क्या होता है, ये है भाई प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से क्या होता है, ये प्राकृतिक रूप से बॉडी में क्या करता है, हमारे शरीर में जो रोगाणु होते हैं, जो रोगाणु होते हैं उन्हें खुद ही, उनको क्या करता है, खुद ही क्या करता है, प्रतिरक्षित कोशिका बनाता है, उनके खिलाफ खुद ही प्रतिरक्षित या प्रतिरक्षी कोशिका बनाता है। ठीक है, ये क्या करता है, बिल्कुल प्राकृतिक रूप से हमारे शरीर में रोगाणुओं के खिलाफ, रोगाणुओं के खिलाफ, रोगाणुओं के खिलाफ क्या कर रहा है, खुद ही प्रतिरक्षी कोशिका को बना रहा है, बना रहा है। ठीक है, खुद ही बनाता है। ठीक है, लेकिन क्या करता है भाई, बहुत धीमी गति से, बहुत ही धीमी गति से बनाता है, धीमी गति से बनाता है। ठीक है, अब जब यहाँ पर ये खुद ही बन रही है तो इसका मतलब ये कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा रही है, कोई भी नुकसान नहीं देती है। ठीक है, कोई भी नुकसान नहीं देती जब ये खुद ही बन रही है तो। ठीक है, अब इसको हम क्या बोलते हैं भाई, एक्टिव इम्यूनिटी बोलते हैं। ठीक है, एक्टिव इम्यूनिटी। ठीक है, क्योंकि खुद ही बना रही है ये, करेक्ट। चलो अब निष्क्रिय प्रतिरक्षण की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर ये क्या है भाई, विशेष प्रकार का टीकाकरण। ठीक है, विशेष प्रकार का टीकाकरण होता है ये। ठीक है, अगर हम एग्जाम्पल ले लें भाई रेबीज का, ठीक है, रेबीज का ले लें तो जब रेबीज क्या है कि भाई जब कोई कुत्ता काटता है तो रेबीज क्या होता है, कुत्ते के काटने से इंसान के शरीर में आ जाता है। अब ऐसा तो है नहीं कि भाई उस रेबीज के खिलाफ जो हमारा शरीर है खुद ब खुद कुछ ना कुछ बना लेगा, हमें क्या है, बाहर से मदद की जरूरत पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, डॉक्टर के पास जाएंगे। डॉक्टर के पास जाएंगे तो क्या होगा कि भैया कहेंगे लो जी डॉक्टर साहब हमारे इंजेक्शन लगा दो, हमें जो है कुत्ते ने काट लिया है। ठीक है, तो डॉक्टर क्या करेगा, वो इम्यूनिटी बाहर से देगा हमारे शरीर में, हमारे शरीर में खुद नहीं बनी है, ठीक है, बाहर से आएगी। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भाई इंजेक्शन लगेगा, इंजेक्शन लग जाएगा, लगेगा, लो जी लग गया इंजेक्शन। अब जब इंजेक्शन लगेगा तब जो है जो प्रतिरक्षी है, जो प्रतिरक्षी कोशिका बनती है, प्रतिरक्षी कोशिका जो बनी है, कोशिका जो बनती है, ठीक है, वो क्या करेगी, दुष्प्रभाव भी डाल सकती है, दुष्प्रभाव दुष्प्रभाव भी डाल सकती है, ठीक है, दुष्प्रभाव भी डाल सकती है। और यहाँ पर इसके साथ साथ क्या होता है, ये तुरंत बनती है, तुरंत बनती है, ठीक है। इसके साथ साथ ये क्या हो रही है, तुरंत बन रही है। ये कैसे धीमी गति से बन रही थी, ठीक है, और कोई दुष्प्रभाव नहीं था, ठीक है। ये क्या है भाई, ये तुरंत बनती है, ठीक है, और इसका दुष्प्रभाव भी है, ठीक है। तो ये दो चीजें यहाँ पर याद रखो कि दो प्रकार के ये प्रतिरक्षण है हमारे, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो ये वही चीजें हैं जो मैंने अभी आपको बताई हैं। देखो यहाँ पर ये, ठीक है, ये दोनों कहाँ गई ये, ठीक है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ये एक बार इसको आप देख लेना, बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। मैं ओवरव्यू बता देती हूँ फिर भी कि भैया दो प्रकार की है, कोशिका मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र और दूसरी प्रतिरक्षी मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है। इसको सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी सिस्टम बोलते हैं या CMIS, और इसको क्या बोला हमने, एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी सिस्टम यानी कि AMIS या तरल प्रतिरक्षा तंत्र भी इसको कहते हैं, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? किसी को कोई डाउट तो नहीं है? और डाउट हो तो क्या करना है आपको, Doubtnut करना है भाई, हम आपको यही मिलेंगे, ठीक है। तो आपको Doubtnut करते रहना है, कहीं नहीं जाना है। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी के बारे में बताया गया है, तो थोड़ा सा चलो जान लेते हैं, थोड़ा सा जान लेते हैं कि भाई कोशिका जो कोशिका मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र जो है ये टी कोशिकाओं पर निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? टी कोशिकाओं पर, ठीक है। टी कोशिकाएं कुल लसीकाणुओं का 70% भाग बनाती हैं, ठीक है, 70% भाग। जब प्रतिजन किसी टी कोशिका के संपर्क में आते हैं तो टी कोशिका का जो विशिष्ट समूह है जिसे टी सहायक कोशिका कहते हैं सक्रिय हो जाता है, जो मैं बहुत देर से बहुत देर से आपको ये चीजें बताई जा रही हूँ। यह सक्रिय सहायक कोशिका टी कोशिका विष कोशिका जो होती है उसको प्रेरित कर देता है, ठीक है। ये टी कोशिका विष कोशिकाएं क्या करती है, अपने लक्ष्य कोशिका यानी कि जो उनका टारगेट सेल है उस पर आक्रमण करती हैं, जो कि एक संक्रमण युक्त कोशिका है, ठीक है, यानी कि वो क्या है, इन्फेक्टेड सेल है, ठीक है। अब टी कोशिका विष जो है, टी कोशिका विष कोशिका जो है इस संक्रमण को मार देती है, जिसे संक्रमण करने वाले रोगाणु का जीवन चक्र पूरा नहीं हो पाता है और वह अपनी संख्या नहीं बढ़ा पाता है, ठीक है। क्लियर? ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ अभी, ठीक है, तो बिल्कुल भी डाउट मत रखना। अब इसके द्वारा कैंसर कोशिकाओं, टीबी, कुष्ठ, रिक्शिया, ठीक है, ये कैंडिडियासिस, ब्रूसेलोसिस व अन्य रोगों से सुरक्षा प्रदान की जाती है इसी के द्वारा। अर्जित प्रतिरक्षा को अनुकूलित प्रतिरक्षा या अभिग्रहित प्रतिरक्षा भी कहते हैं। अब ये दो तरीके की होती है भाई, सक्रिय और निष्क्रिय। ये दोनों भी देखो मैंने अभी अभी आपको बता दिया है कि भाई एक एक्टिव है एक पैसिव है, ठीक है। कहाँ गया, ये देखो, ये एक्टिव है ये पैसिव है, ठीक है, ये एक्टिव है, ये पैसिव है, ठीक है, तो यहां पर ध्यान देना है। अब सक्रिय प्रतिरक्षा तंत्र की अगर हम बात करते हैं तो ये सब वही है भाई जो मैंने अभी आपको बताया है, ये आप देख लेना, ठीक है, कोई कंफ्यूजन मत रखना। ये क्या है, निष्क्रिय प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है, ये भी मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब आता है प्रतिरक्षी मध्यवर्ती प्रतिरक्षा तंत्र, ठीक है, यानी कि जो दूसरा वाला जिसकी हम बात कर रहे थे, दूसरा, ठीक है। ये प्रतिरक्षा तंत्र बी कोशिकाओं द्वारा नियंत्रित होता है। जब बी लसीकाणु शरीर में प्रवेश करने वाले प्रतिजन जैसे जीवाणु, विषाणु या विषैले पदार्थों के संपर्क में आते हैं तो वो एक विशेष प्रकार की ग्लाइकोप्रोटीन ग्लोबुलिन का स्रवण करते हैं, जो मैं बता चुकी हूँ कि उसको क्या बोलते हैं, इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन। ये ग्लोबुलिन प्रोटीन क्या करता है, रक्त, लसिका व ऊतक द्रव में संचारित होकर रोगाणुओं को नष्ट कर देता है। ग्लोबुलिन प्रोटीन हमें प्रतिरक्षा यानी कि इम्यूनिटी प्रदान करता है, इसलिए प्रतिरक्षी ग्लोबुलिन को यानी कि आईजी को हम इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन भी कहते हैं। ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ, ठीक है। चलो अब हमारे पास आता है प्रतिरक्षी अणु की संरचना। अब हम इसकी बात करते हैं। इसकी बात करें तो भाई इसको क्या कहते हैं, इम्यूनोग्लोबिन कहते हैं हम, ठीक है। क्या बोला हमने इसको, इम्यूनोग्लोबिन, ठीक है, हम इम्यूनोग्लोबिन की बात कर रहे हैं, ठीक है। ये कैसा होता है, वाई के आकार का होता है, ठीक है, वाई के आकार का संरचना है, आकार की संरचना है, ठीक है। अब जो पूरा स्ट्रक्चर है इसका जो पूरा स्ट्रक्चर है, यानी कि पूरा स्ट्रक्चर जो है, संरचना, इसकी पूरी संरचना, जब पूरी संरचना की बात हो रही है तो वो क्या है, पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, ठीक है। ये क्या होती है, पूरी पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। और यहाँ पर क्या होता है, ये 4 नंबर में होती है, 4 नंबर में होती है। अब अगर हम इस पॉलीपेप्टाइड चेन की बात कर रहे हैं तो भैया 4 नंबर कैसे होंगे इसके, चलो 4 नंबर भी देख लो, ठीक है। तो 2 चेन ये है यहाँ पर और 2 चेन ये है यहाँ पर, ठीक है। जब ये 2 चेन यहाँ है, 2 चेन यहाँ है, तो ये जो 2 चेन है एक लघु श्रृंखला कहलाती है, ठीक है। ये वाली क्या कहलाएगी, लघु, लघु श्रृंखला, ठीक है, लघु श्रृंखला कहलाएगी, यानी कि लाइट चेन, ठीक है, लाइट चेन है ये। ये क्या कहलाएगी, दीर्घ, क्या है ये, दीर्घ श्रृंखला, ठीक है, क्या है, श्रृंखला, यानी कि क्या कहलाया ये, हैवी चेन, ठीक है, क्या कहलाया ये? हैवी चेन कहलाया। तो 2 और 2 कितनी हो गई? 4 नंबर में हो गई है। ठीक है, 2 चेन और 2 चेन, यानी कि लाइट चेन और हैवी चेन 4 नंबर में हो गई है ये। ठीक है, ओके। चलो अब भाई ये जो पॉलीपेप्टाइड चेन है ये किससे बनी हुई होती है भाई? ये होती है H2L2। ठीक है, ये क्या है, कहाँ गई, ये कैसे बनी हुई होती है? H2L2 से जुड़ी रहती है। ठीक है, चलो इसका डायग्राम देख लेते हैं। अगर अब इसके डायग्राम की हम बात करते हैं तो भैया डायग्राम कैसा होता है इसका, इस तरीके से, ये लो जी, ऐसे ये डायग्राम आ गया है इसका। ठीक है, ये क्या है समझ लेते हैं, इस तरीके से होता है। <coughs> तो अगर हम नंबर 1 की बात करते हैं, ठीक है, तो यहाँ क्या आता है, ये लाइट चेन आती है हमारी, लाइट चेन। ठीक है, नंबर 1 लाइट चेन को हमने क्या बोला भाई? लघु श्रृंखला, यानी कि लघु श्रृंखला बोला इसको हमने, लघु श्रृंखला बोला। ये क्या है हमारी लाइट चेन है। ठीक है, चलो हमने मान लिया लाइट चेन है, इसका कलर चेंज कर देते हैं, चलो कभी कंफ्यूजन हो जाए आप लोगों को, लो रेड कलर से बना देते हैं। लो ये हो गई हमारी लाइट चेन। ठीक है, अब अगर उसके बाद हम बात करते हैं तो हमारे ये वाला जो पोर्शन है, नंबर 2 का पोर्शन है, ये है हमारा हैवी चेन, जिसको हमने क्या बोला, दीर्घ दीर्घ श्रृंखला बोला, जिसको हमने दीर्घ श्रृंखला। ठीक है, ये है लाइट चेन, ये है हैवी चेन, ये है लघु श्रृंखला, ये है दीर्घ श्रृंखला। चलो ठीक है, अब भाई एक और तरीके की संरचना पाई जाती है, इस तरीके से ये पाई जाती है, इसको क्या बोलते हैं, ये दोनों तरफ होती है। ठीक है, इसको क्या बोला, ये है हमारा नंबर 3। ठीक है, ये क्या होती है भाई, ये होती है प्रतिजन बंधन स्थल। ठीक है, ये क्या है, प्रतिजन बंधन स्थल। ठीक है, चलो ठीक है। फिर यहाँ पर एक और संरचना आती है। ठीक है, कौन सी भाई, ये वाली संरचना। इस संरचना को क्या कहोगे आप, तो इस संरचना को हम क्या कहेंगे भाई, लो जी, ये संरचना क्या है, अपरिवर्तनशील। ठीक है, अपरिवर्तनशील, यानी कि इसको क्या बोलेंगे हम, ये क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि ये सेम रहता है, यहाँ पे कोई भी परिवर्तन नहीं होता है, कोई भी बदलाव नहीं होता है। फिर यहाँ पर एक और एरिया आता है भाई, चौथा एरिया आता है, ये वाला एरिया, ये फोर्थ एरिया है। ये फोर्थ एरिया क्या कहलाता है, ये होता है वेरिएबल, ठीक है। ये क्या हुआ आपका, वेरिएबल हुआ, यानी कि ये क्या है, परिवर्तनशील है, परिवर्तनशील है ये, ठीक है। ये क्या है, परिवर्तनशील है। और ये क्या है, अपरिवर्तनशील, मतलब यहाँ पे बदलाव होता रहता है लेकिन यहाँ पर कोई भी बदलाव नहीं होता है, क्योंकि यहाँ बदलाव क्यों होता है, यहाँ पर अलग अलग जो एंटीजन होते हैं वो आके क्या होते हैं, जुड़ते रहते हैं, जुड़ते रहते हैं, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है भाई, इसी वजह से ये वेरिएबल है यानी कि परिवर्तनशील है और ये अपरिवर्तनशील है, ठीक है। अब यहाँ पर बात होती है कि भाई ये किससे जुड़ी हुई होती है, ये जुड़ी हुई होती है सल्फर बॉन्ड से। किससे जुड़ी हुई है ये, सल्फर बॉन्ड से। ये रहा सल्फर, ये रहा सल्फर, ये रहा सल्फर, इस तरीके से क्या है, ये जुड़ी हुई होती है। तो ये क्या है हमारा एक प्रतिरक्षी अणु की संरचना है, ठीक है। समझ लेना इसको, अच्छे से समझ लेना, बिल्कुल भी डाउट मत रखना, ये बिल्कुल एज it is आप बना लेना, क्योंकि कभी कभी ये संरचना बनाने के लिए आ जाती है, ठीक है, तो इसका ध्यान रखना। ओके, चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, अब ये जो इसमें क्या है भाई, इसमें ऊपर का जो क्षेत्र है वो क्या करता है, वो एंटीजन को पकड़ता है। तो ये वाला क्षेत्र है ना, ये वाला जो एरिया है, ये क्या करता है, एंटीजन को पकड़ता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, एंटीजन बाइंडिंग साइट भी बोलते हैं इसको। इसको क्या बोलते हैं, एंटीजन बाइंडिंग साइट। एंटीजन क्या होते हैं, रोगाणु होते हैं, उसको पकड़ने वाला क्या है, ये क्षेत्र है, ठीक है। चलो इसके बाद इसमें और कुछ नहीं है, चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो, ये इस तरीके से जो है आपकी बुक में दिया हुआ है, इसको देख लेना। चलो अब आती है प्रतिरक्षी अणु, ठीक है, यानी कि टाइप ऑफ एंटीजन की जब हम बात करते हैं, ठीक है, तो टाइप ऑफ एंटीजन की जब बात कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आते हैं भाई, तीन तरीके के होते हैं, देख लो। हाँ ठीक है, चलो ये क्या है, ये तीन नहीं पांच तरीके के होते हैं। पहला हमारे पास क्या आ गया, हम इसको देखो ऐसे बना लेते हैं, 1 2 3 4, ठीक है, और वो हो गया 5। तो 5 बनाते हैं तो हमारे पास क्या आता है भाई, लो ये तो आ गया आईजी, आईजी सब में कॉमन है, ये आईजी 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 सब में कॉमन है। अब हमारे पास क्या आता है यहाँ पर, अब आता है गेम डी, यानी कि GAM E, game D, ये आता है अब हमारे पास, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे एंटीजन के टाइप हैं, GAMED, game D, ठीक है, गेम डी। तो यहाँ पर क्या होता है, अगर हम IG की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम सबसे पहले की बात करते हैं तो ये क्या होते हैं भाई, अरे कहाँ गया, ये क्या होते हैं, ये मोनोमर स्ट्रक्चर है, ठीक है, मोनोमर स्ट्रक्चर है। ये कैसी संरचना में मौजूद होता है ये बताऊंगी, पहले एक एक करके देख लो। अब इसकी बात करते हैं तो क्या है ये, डाइमर, ठीक है, स्ट्रक्चर है ये इस, ठीक है, डाइमर स्ट्रक्चर है। इसकी बात करेंगे तो ये कैसा है, ये पेंटामर, ठीक है, ये कैसा है, पेंटामर है। ई की बात करेंगे तो भाई ई और डी दोनों कैसे हैं, ये मोनोमर है, मोनोमर, ठीक है, मोनोमर स्ट्रक्चर है। चलो अब अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करती हूँ कैसा मिलता है, तो भाई इन दोनों में कैसा मिलेगा, यहाँ पर सिर्फ एक इम्यूनोग्लोबिन होता है, ग्लोबुलिन स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, यानी कि एक प्रतिरक्षी अणु इनमें होता है, ठीक है, पेंटामर में। अब अगर मैं IgM की बात करती हूँ तो यहाँ पर क्या होते हैं, 5 प्रतिरक्षी अणु होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं 5, देखो ऐसे ऐसे, 1 2 3 4 5, ठीक है, 5 हो गए। अब अगर मैं ए की बात करती हूँ तो ये डाइमर है, इसका मतलब यहाँ पर 2 प्रतिरक्षी अणु हैं, 2 प्रतिरक्षी अणु हैं यहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब कैसे हो गए ये, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके हो गए। अब हमने मोनोमर बोला तो मोनोमर में कैसे हैं भाई, क्या बताया था कि भाई इस तरीके से, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है कि एक इम्यूनोग्लोबिन बन रहा है सिर्फ, यानी कि एक प्रतिरक्षी अणु, एक प्रतिरक्षी अणु बना है यहाँ पर, ठीक है। जब ये मोनोमर है, ये मोनोमर है, तो यहाँ का डायग्राम भी कैसा होगा, इस तरीके से होगा। यहाँ भी क्या बन रहा है, क्योंकि एक प्रतिरक्षी अणु बन रहा है, तो ये क्या है, हमारे टाइप ऑफ एंटीजन है, ठीक है, यानी कि प्रतिरक्षी अणु के टाइप है ये, ठीक है। देखो ये इस तरीके से, ठीक है, ये इस तरीके से दिए हुए हैं, इसको आप अच्छे तरीके से देख लीजिएगा, ठीक है, कि भाई IgM, IgD, IgA, IgG, IgA और IgE, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर ये मैंने कुछ लिखा है, कुछ जो है प्रकार है और उनके प्रमुख लक्षण हैं, ठीक है। IgA, IgD, IgA, IgD, IgE, IgG और IgM के बारे में। इनको थोड़ा बहुत आप पढ़ लेना, आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। अब ये वो सारी संरचना है भाई जो ऑलरेडी मैं आप सभी को अभी बता चुकी हूँ, ये सारा का सारा वही है, ठीक है। चलो, और इसी के साथ आज की क्लास यहीं पे खत्म होती है। हाँ, थोड़ी टफ थी, ठीक है, लेकिन इंटरेस्टिंग थी, सच में थी ना। तो भाई क्या करना है आपको कि इसको एक बार रिवाइज कर लेना, अच्छे तरीके से पढ़ लेना, ठीक है, और भूलना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। जाती हूँ मैं, आती हूँ अपनी अगली क्लास में, जल्दी ही मिलते हैं। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। टाटा।